नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि dexona tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, dexona tablet को कैसे लेना चाहिए और dexona tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि dexona tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्ट्स को कैसे कम किया जा सकता है और dexona tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। और यह भी जानेंगे कि क्या वजन को बढ़ाने के लिए dexona tablet को लेना चाहिए या नहीं। dexona tablet एक स्टेरॉयड दवा है जिसका उपयोग एलर्जी, बहुत प्रकार के त्वचा रोगों में जैसे डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, सोराइसिस और त्वचा पर खुजली होने पर आदि कंडीशंस में dexona tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा नजला होने पर, अस्थमा होने पर, रूमेटॉइड अर्थराइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस होने पर भी dexona tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आपका डॉक्टर dexona tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि dexona tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। अगर आप dexona tablet का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं तो dexona tablet की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अगर आपका डॉक्टर आपको dexona tablet को केवल एक या दो सप्ताह के लिए लेने की सलाह देता है तो साइड इफेक्ट्स होने का रिस्क भी कम ही होता है। dexona tablet की वजह से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द, पेट में बेचैनी, घबराहट और स्वभाव चिड़चिड़ा हो सकता है व डिप्रेशन भी हो सकता है। इसके अलावा dexona tablet की वजह से चक्कर आना, शरीर में थकान होना, भूख का बढ़ना, वजन का बढ़ना व नींद न आने की समस्या भी हो सकती है। कुछ व्यक्तियों में dexona tablet की वजह से हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है और मांसपेशियों में दर्द हो सकता है। लंबे समय तक dexona tablet को लेने से शरीर की इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है। शरीर की इम्यूनिटी कमजोर होने की वजह से कोई भी इन्फेक्शन या कोई भी बीमारी आपको आसानी से बीमार कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को कोई इन्फेक्शन पहले से ही है तो dexona tablet उस इन्फेक्शन को ज्यादा गंभीर बना सकती है। लंबे समय तक dexona tablet का सेवन करने की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है। ऑस्टियोपोरोसिस एक हड्डियों का रोग है जिसमें शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है और हल्के से प्रेशर या गिरने की वजह से भी हड्डियों में फ्रैक्चर हो सकता है। dexona tablet की वजह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है और डायबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है।
dexona tablet की वजह से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। लंबे समय तक dexona tablet का सेवन करने से आंखों में कैटरेक्ट या ग्लूकोमा हो सकता है, जिसकी वजह से आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। लंबे समय तक dexona tablet का सेवन करने से शरीर की त्वचा पतली हो सकती है और त्वचा पतली होने की वजह से त्वचा में दरारें पड़ सकती है। dexona tablet की वजह से ब्लड प्रेशर अधिक हो सकता है और शरीर में सोडियम का लेवल अधिक हो सकता है और पोटेशियम का लेवल कम हो सकता है। dexona tablet की वजह से गर्दन, चेहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से फैट का जमाव हो सकता है, जिसकी वजह से चेहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। dexona tablet को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। dexona tablet की वजह से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चेहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है। इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म में भी बदलाव हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि dexona tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। dexona tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। dexona tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना dexona tablet को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि dexona tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। टी बी होने पर, डायबिटीज होने पर, वायरल या फंगल इन्फेक्शन होने पर, थायराइड की बीमारी होने पर, पेट में अल्सर होने पर, किडनी या लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर, ऑस्टियोपोरोसिस होने पर और मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर आदि कंडीशंस में dexona tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना dexona tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि dexona tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्ट्स को कैसे कम किया जा सकता है। dexona tablet की वजह से हड्डियां कमजोर हो सकती है, इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों जैसे दूध और कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन अधिक करना चाहिए, या आप कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलों, सब्जियों व सलाद का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए और हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए। dexona tablet एक स्टेरॉयड दवा है जिसके सीरियस साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। dexona tablet को डॉक्टर वजन बढ़ाने के लिए लेने की सलाह कभी भी नहीं देते हैं, इसलिए आपको dexona tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं dexona tablet को ले सकती है या नहीं।
प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए dexona tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को dexona tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका dexona tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।